आपने अपने mobile में बहुत सी बार background data का ऑप्शन देखा होगा। तो आज के इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि हमारे mobile में ये background data का ऑप्शन क्यों होता है, इसका क्या काम होता है और आप इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम जो है इसके बारे में थोड़ा सा आपको बता देते हैं। तो देखिए, हमारे mobile में जितने भी एप्लीकेशन इंस्टॉल है उन सभी के लिए ये ऑप्शन हमें मिलता है। हर एप्लीकेशन के लिए अलग से मिलता है। हम जिस एप्लीकेशन का ये जो background data है ये बंद करना चाहें बंद कर सकते हैं, जिस एप्लीकेशन का चालू करना चाहें चालू कर सकते हैं। तो इस background data ऑप्शन का आखिर मतलब क्या है, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, जैसे ही हम अपने mobile में जब भी कभी इंटरनेट कनेक्शन ऑन करते हैं यहाँ से, ठीक है, तो इंटरनेट कनेक्शन ऑन करते ही हमारे mobile की बहुत सारी एप्लीकेशंस के नोटिफिकेशन हमारे पास आना स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे कि अगर व्हाट्सएप पर हमें किसी ने मैसेज किया होगा तो उसका नोटिफिकेशन हमें आ जाएगा यहाँ पर। इसके अलावा यूट्यूब के और भी बहुत सारे नोटिफिकेशन हमें यहाँ पर आना शुरू हो जाते हैं। तो वो जो नोटिफिकेशन आते हैं वो इसी ऑप्शन की वजह से आते हैं। यहाँ पर इसका आप नाम देख सकते हैं, बैकग्राउंड। बैकग्राउंड यानी कि यह एप्लीकेशन बैकग्राउंड में भी हमारे mobile का इंटरनेट इस्तेमाल कर सकती है। बैकग्राउंड में इंटरनेट इस्तेमाल कर सकती है, इसका मतलब ये है कि जब हम अपने mobile में उस एप्लीकेशन को ओपन करके ना रखें तब भी वह हमारे mobile का इंटरनेट इस्तेमाल कर सकती है। अगर आप इस ऑप्शन को यहाँ से बंद कर देते हैं तो इसके बाद ये जो एप्लीकेशन है यहाँ पर, ये क्या है, व्हाट्सएप, हाँ ठीक है, तो यहाँ पर जिस भी एप्लीकेशन का आप यहाँ पर background data बंद कर देते हैं तो यहाँ पर आप जिस भी एप्लीकेशन का यहाँ पर background data बंद कर देंगे उसके बाद उस एप्लीकेशन में इंटरनेट सिर्फ तभी चलेगा जब आप अपने mobile में उस एप्लीकेशन को ओपन करके रखेंगे। जब आप उस एप्लीकेशन से बाहर आ जाएंगे तो उसमें इंटरनेट नहीं चलेगा, बंद हो जाएगा, वो एप्लीकेशन आपके mobile का इंटरनेट इस्तेमाल नहीं कर पाएगी। चलिए मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ यहाँ पर। अभी देखिए व्हाट्सएप में ये जो background data है ये ऑन है, ठीक है, और मेरे mobile में अभी दो व्हाट्सएप है, आप अभी ये देख सकते हैं। ठीक है, ये एक तो ये रहा, एक ये रहा। ठीक है, अभी यहाँ पर इस व्हाट्सएप से मैं अपने इस दूसरे नंबर पर एक मैसेज करता हूँ, तो देखिएगा आप मैसेज यहाँ पर आ जाएगा। फिर से हम मैसेज करते हैं, ये देखिए यहाँ पर डबल टिक हो रहा है, यानी कि मैसेज तो यहाँ पर आ रहा है। अगर नोटिफिकेशन बार में मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। अभी चलिए हम जो है इसका जो background data है इसको बंद करके देखते हैं। इसको हम बंद कर देते हैं। ठीक है, ये हमने बंद कर दिया। अभी हम फिर से यहाँ पर मैसेज करते हैं तो अभी देखिएगा आप कि यहाँ पर डबल टिक नहीं आएगा। ठीक है, आप कितने मैसेज कर दीजिए। यहाँ पर देखिए मेरे mobile में जो है इंटरनेट कनेक्शन ऑन है, ये पहले का नोटिफिकेशन है।
इंटरनेट कनेक्शन ऑन ऑन है, फिर भी यहाँ पर जो है मैसेज मैं भेज रहा हूँ, यहाँ पर डबल टिक नहीं आ रहा है, ना ही यहाँ पर नोटिफिकेशन मुझे आ रहा है व्हाट्सएप का। ये इसलिए क्योंकि हमने अभी भी व्हाट्सएप का जो background data यूज कर रही थी, बैकग्राउंड में हमारा डाटा, उसको उस सेटिंग को हमने बंद कर दिया है, इसलिए ये यहाँ पर इंटरनेट हमारा इस्तेमाल नहीं कर पा रही है। अगर हम इसको वापस एक बार ऑन कर दें और अभी देखिएगा जैसे ही हम मैसेज करेंगे तो यहाँ पर फिर से डबल टिक आ जाएगा और हमें फिर से नोटिफिकेशन यहाँ पर मिल जाएंगे। ये देखिए, ठीक है, तो इस तरीके से ये ऑप्शन काम करता है। अभी देखिए एक बात और मैं आपको बता दूं, यह ज़रूरी नहीं है कि जब आप इस सेटिंग को यहाँ से बंद कर देंगे तो उसके बाद ये एप्लीकेशन बैकग्राउंड में आपके mobile का इंटरनेट इस्तेमाल कर ही नहीं पाएगी। कर सकती है, लेकिन इसके चांस बहुत ही कम रहते हैं। इसलिए कई बार ऐसा भी हो सकता है कि जब आप किसी एप्लीकेशन का यहाँ पर background data बंद कर देते हैं तो उसके बाद भी आपको उसके नोटिफिकेशन प्राप्त हो सकते हैं, लेकिन इसके चांस बहुत कम रहते हैं। दूसरी बात, इस ऑप्शन का बंद करने का एक रीज़न और है, वो ये कई बार क्या होता है कुछ एप्लीकेशंस को जो है हम ओपन भी ना करें लेकिन फिर भी वो हमारे mobile का इंटरनेट यूज़ करती रहती है। तो अगर आप इस सेटिंग को बंद कर देते हैं यहाँ पर तो उसके बाद वो एप्लीकेशन आपके mobile का इंटरनेट यूज़ नहीं कर पाएगी। जब आप उसको ओपन करेंगे सिर्फ उतनी ही देर वो एप्लीकेशन आपके mobile का इंटरनेट यूज़ करेगी, इससे यूज़ नहीं कर सकती। तो बस यही काम है इस ऑप्शन का।
तो चलिए अभी हम आपको बता देते हैं कि आपको ये background data का ऑप्शन कहाँ पर मिलेगा, आप कहाँ पर जाकर इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने mobile की सेटिंग्स में जाना है। Mobile की सेटिंग्स में आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप्स या ऐप्स मैनेजर, इस नाम से आपको मिल जाएगा, जिस ऑप्शन के अंदर हमारे mobile में इंस्टॉल सभी ऐप्स हमें मिल जाती हैं। ठीक है, तो यहाँ तक आप आ सकते हैं। आप चाहें तो सेटिंग्स में जो सर्च बॉक्स है वहाँ पर सर्च करके भी यहाँ तक आ सकते हैं। अभी आपको जिस भी एप्लीकेशन का background data बंद करना है, आपको सिंपली उस एप्लीकेशन को एक बार ओपन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए डाटा यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करें और अभी यहाँ पर देखिए आपको ये ऑप्शन मिल जाता है background data का। यहाँ से आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं।
उम्मीद करते हैं कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपका अभी भी कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.